अकबर किला, जिसे इलाहाबाद किला के नाम से भी जाना जाता है, भारत के Uttar Pradesh के इलाहाबाद शहर में स्थित एक ऐतिहासिक किला है। कई शताब्दियों की समृद्ध और विविध इतिहास के साथ ये किला क्षेत्र की वास्तुकला और सांस्कृतिक विरासत के प्रमाण के रूप में खड़ा है। अकबर किले का निर्माण पंद्रह सौ तिरासी में भारत के तीसरे mughal शासक सम्राट akbar के आदेश के तहत शुरू हुआ था। किला रणनीतिक रूप से गंगा और यमुना नदियों के संगम पर स्थित था, जो इसे सैन्य और प्रशासनिक उद्देश्यों के लिए एक महत्वपूर्ण बिंदु बनाता था। इस स्थान ने akbar के साम्राज्य को मजबूत करने और क्षेत्र पर नियंत्रण बनाए रखने के प्रयासों में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अकबर किला mughal और स्वदेशी स्थापत्य शैली का मिश्रण प्रदर्शित करता है। किले का डिज़ाइन क्लासिक mughal लेआउट का अनुसरण करता है, जिसमें बड़ी दीवारें, बुर्ज और भव्य प्रवेश द्वार हैं। किले की लाल बलुआ पत्थर की दीवारें प्रभावशाली ऊंचाई तक फैली हुई हैं, जो लगभग 3200 वर्ग मीटर के क्षेत्र में फैली हुई हैं। किले के अंदर कई इमारतें, आंगन और बगीचे हैं, जो mughal वास्तुकला की भव्यता को दर्शाते हैं। अशोक स्तंभ किले के भीतर प्रमुख आकर्षणों में से एक अशोक स्तंभ है, जो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व का है। इस स्तंभ पर सम्राट अशोक के शिलालेख हैं, जो इसे एक अमूल्य ऐतिहासिक कलाकृति बनाता है। सरस्वती कूप एक और दिलचस्प विशेषता सरस्वती कूप है, जिसके बारे में माना जाता है कि यह कुआं पौराणिक सरस्वती नदी से जुड़ा हुआ है। ये तीर्थयात्रियों और आगंतुकों द्वारा समान रूप से पूजनीय है। पातालपुरी मंदिर किले परिसर के भीतर स्थित पातालपुरी मंदिर है, जो भगवान राम को समर्पित है। यह मंदिर अपने भूमिगत कक्ष के लिए जाना जाता है, जिसके बारे में मान्यता है कि यह पाताल लोक का रास्ता है। जोधाबाई महल किले के भीतर उल्लेखनीय संरचनाओं में से एक जोधाबाई महल है, जिसका नाम akbar की राजपूत पत्नी जोधाबाई के नाम पर रखा गया है। ये महल mughal और राजपूत वास्तुशिल्प तत्वों का मिश्रण प्रदर्शित करता है। अकबर किला अत्यधिक ऐतिहासिक महत्व रखता है, क्योंकि यह mughal काल के दौरान महत्वपूर्ण घटनाओं का गवाह रहा है। सम्राट akbar ने किले को एक रणनीतिक सैन्य चौकी और प्रशासनिक केंद्र के रूप में इस्तेमाल किया, जिससे उनके साम्राज्य के विशाल क्षेत्रों पर शासन करना आसान हो गया। इसके अतिरिक्त किला क्षेत्र में mughal सत्ता और शक्ति के प्रतीक के रूप में कार्य करता था। बाद में ब्रिटिश औपनिवेशिक काल के दौरान किले ने अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के रूप में भी जाना जाता है। किले को विद्रोह को दबाने के लिए ब्रिटिश सेना द्वारा एक अड्डे के रूप में इस्तेमाल किया गया था, जिसके परिणामस्वरूप महत्वपूर्ण ऐतिहासिक प्रभाव पड़े। पिछले कुछ वर्षों में अकबर किले को प्राकृतिक क्षय, मानवीय हस्तक्षेप और पर्यावरणीय कारकों सहित विभिन्न चुनौतियों का सामना करना पड़ा है। इसके ऐतिहासिक महत्व को पहचानते हुए किले को सुरक्षित और संरक्षित करने का प्रयास किया गया है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई ने इसकी संरचनात्मक अखंडता और सांस्कृतिक विरासत को बनाए रखने के लिए बहाली का काम किया है।
आज अकबर किला एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल के रूप में खड़ा है, जो इतिहास के प्रति उत्साही वास्तुकला प्रशंसकों और तीर्थयात्रियों को इसकी भव्यता और ऐतिहासिक विरासत को देखने के लिए आकर्षित करता है। किले की खोज से आगंतुकों को समय में पीछे यात्रा करने और भारत के अतीत की समृद्ध टेपेस्ट्री में अंतर्दृष्टि प्राप्त करने की अनुमति मिलती है, जहां संस्कृतियां, सभ्यताएं और साम्राज्य देश की पहचान को आकार देने के लिए जुड़े हुए थे।